दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही खूबसूरत पोएम को डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसका नाम है Postcard from Kashmir. इस पोएम को लिखा था आगा शाहिद अली ने। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये जो पोएट थे आगा शाहिद अली, ये काफ़ी टाइम से अपने घर कश्मीर नहीं आए थे और वो कश्मीर आना चाहते थे। इन्हें इस पोएम में कई सारे मेल्स मिलते हैं, Postcard मिलते हैं, जिसमें ये कश्मीर की फ़ोटोज़ देखते हैं और ये सोचते हैं कि कश्मीर मेरे मेल बॉक्स में समा गया है। बड़ी खूबसूरत पोएम है, हम लोग शुरू करते हैं। कश्मीर को बड़ा प्यार करते हैं लगता है ये, बोलते हैं Kashmir shrinks into my mail box. मेरे मेल बॉक्स में कश्मीर सिकुड़ कर, श्रिंक होकर समा गया है, लगता है, ऐसा लगता है हमारे पोएट को। कैसे? क्योंकि उसे Postcard मिलते थे जिसके अंदर फ़ोटोज़ मिलती थी और फ़ोटोज़ उसके घर की होती थी। वो बोलता है my home a neat four by six inches. Four by six inch की फ़ोटो होती थी वो, एक साफ़ सुथरी सी फ़ोटो मेरे घर की। तो उसके थ्रू खूबसूरती आ जाती है मेरे मेल बॉक्स के अंदर। कश्मीर श्रिंक होकर मेरे मेल बॉक्स में समा गया है। I hope ये दो लाइनों का मतलब समझ में आया होगा। I always loved neatness. मुझे हमेशा से सफाई, नीटनेस बड़ी पसंद थी, इसलिए कश्मीर जो बहुत साफ और सुंदर है, now I hold the half inch Himalayas in my hand. मेरे हाथ में मैंने हाफ इंच हिमालयाज को थाम रखा है उस फोटो के थ्रू। This is home, ये मेरा घर है। And this the closest I will ever be to home. शायद वो तस्वीर के पास जाकर बोलते हैं कि मैं कितना पास हूँ अपने घर के। शायद पोएट वहाँ पर वापस नहीं जा सकते, इसलिए बोलते हैं when I return, जब मैं वहाँ पर लौटूंगा कभी, the colours won't be so brilliant. जो कश्मीर के कलर हैं, फूलों के कलर, कश्मीर का कलर उतना ब्रिलियंट नहीं होगा जितना मैं छोड़कर आया था उसे। The Jhelum's waters so clean so ultramarine, यानी झेलम जो वहाँ की नदी है उसका जो पानी है कितना साफ है, कितना अल्ट्रामेरिन है, वो इतना साफ नहीं होगा, वो इतना अल्ट्रामेरिन नहीं होगा, गहरे नीले रंग का नहीं होगा जैसा कभी हुआ करता था। आगे पोएट बोलते हैं कि जब मैं वहाँ पर लौटूंगा ना, my love so over exposed, मैं अपने प्यार को छुपा नहीं पाऊंगा कश्मीर के लिए, क्योंकि सब जान चुके होंगे कि मैं कितना प्यार करता हूँ कश्मीर से। ओवर एक्सपोज्ड हो जाएगा मेरा प्यार। And my memory will be a little out of focus. जब मैं वहाँ पर लौटूंगा तो मेरी याद थोड़ी थोड़ी धुंधली हो चुकी होगी। उसका रीज़न ये होगा कि अब जब मैं कश्मीर को देखूंगा तो मैं पुराने वाले कश्मीर से उसको कंपेयर करने की कोशिश करूंगा, आज के कश्मीर से नहीं। And it a giant negative. मेरे पास आज भी कश्मीर की एक जायंट नेगेटिव पिक्चर है जिसके अंदर वो ब्लैक और वाइट कलर का दिखता है, स्टिल अनडेवलप्ड, और उस फोटो में वो अनडेवलप्ड लगता है। पोएट के पास कश्मीर की कुछ पुरानी तस्वीरें हैं जिनको वो नेगेटिव फॉर्म में देखता है और याद करता है और कंपेयर करता है कि आज कश्मीर कैसा हो गया होगा।
अपने बर्थ प्लेस को, अपने नेटिव प्लेस को वो याद करता है। और यहीं पर ये पोएम खत्म होती है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।